गॉस्सवो गॉस्सवो जग है एक एप्लिकेशन एक फ्लक्स की जैसे कि आपको याद होगा के कल हम रोगों हो ने एक फ्लक्स फाइनाट गया था एक चार्ज थी क्योंकि पॉजिटिफ चार्ज थी हो था और एक सफेर के अंदर उसके अंदर उसके सेंटर पर पड़ा था तो हमने कहा था कि जब भी कोई क्लोस्ट बोडी हो जो जो बोडी और गैलेक्टिक फ्लक्स होता है उसका एलेक्टिक फ्लक्स हमेशा जो है वन डिवाइट बैप साइन और जिस मिलियम के अंदर वो है इंटु जो चार्ज उसके अंदर क्लोस है उसके बराबर होता है सिमिनरली आज पीसी से मिलते चूती एक अप्रिकेशन और है एलेक्रिक फ्लक्स की जिसे हमनों गॉसर्स लॉग कहते हुए सिमिनरली इत नहीं चार्ज बॉड होो और ऑफ घूलरे नहीं है कि अपीस से चुप्रम और बहुत ज़ ज़ादा कह और किती है जोप्त रहें नियुक्त हो मेरे पास बांदी बहुत ज़ार है Q1 है Q2 Q3 and so on Qn तक चार्ज हैं तो इस पूरी की पूरी सर्फिस का जो इलेक्टिक फ्लक्स होगा वो मैं इस तरह से मानूम कर सकती हूँ कि मुझे इसके लिए इसके लिए इसके लिए थोड़ा सा काम करना पड़ेगा वो काम ये है कि मुझे सपोस्ट करना पड़ेगा पलता है YouTube कि मॅनुके लिए सम्टी ये हमारे ये खोक सपॉय लिए यह चार्ज के अरॉड tha करना यह यह जबत, हैं के धो कि मुझे वार्वड़ेगार पड़ेगChar review को अर्षट के उंका प्ना सफर्पेकl के इस बिर्म एक कर लावरे इस पारेगार बॉड़ेए यह कि हर्या के अराउंड एक रेगुलर टाइप की हमारे पस सफेर की तरह का एक सर्पेस हैं जिसके अंदर ये चार्ज क्लोज्ड है इस तरीके से हम लोग गॉस्स वा को प्रूब करने के लिए कि गॉस्स वा फिर है क्या उसके लिए हर इर्रेगुलर शेप की जो बोडी होती है उसके अ इस तरीके सफेर कर लेते हैं जिसके यह सफेर है सफेर एक रेगुलर शेप की जो है क्लोफ बोडी है तो उसे मैंने यहां पर क्यू वन चार्ज क्यू तू थ्री और सौं क्यू एंट तब तक यह सपोस्स कर लिया अब आपको पता है कि जैसे कि हम लोग ने लास्ट वर्यो होती है क्योंकि इसकी कोई ना कोई तो फिल्ड होती है और इसकी फिल्ड को हम इलेक्रिक फिल्ड कहते हैं क्योंकि यह पॉजिटिव चार्ज हम लोग ने स्टार्टिक में ही बताया कि यहां पर हमाई पर जो क्यू है क्यू पॉजिटिव चार्ज है अब चूप पॉजिव किसी भी की पॉइन पर किसी भी चाइज की की flash campaign को बताना करें हैं और टा सब्स्क्तर कई यूज करते हैं जिसके डीर्रशन को हम लोग एक arrow है रिप्रेसन करते हैं अब हमलग की उआ इसे उह sudden पॉरी का सार्फिस पर पीडियों होता है कि itself हमारे इक यह इसे आ प्र, इसे हमारे इस घ्रिसे लिचारच से निकर रहे हैं बात है स्थ्रिपस के ऊपर पचानी में शालते में इस पूरी की पूरी स्वर्फिस इसे तरह बी आपके पास चार्ज होंगे आप इसी तरह ज़से ये काम करते चले जाएंगे तो आपके पास फ्लक्स प्रड्यूस होता चाहे जाएगा चुकि जो इलेक्ट्रिक फीड लाइन है वो इस सर्फिस में से पास कर रही है इस चार्ट की रसे तो जब भी फीड लाइन इलेक्ट्रिक फीड लाइन कीसे भी सर्फिस से पास करती है तो उस सर्फिस में इंडियोज कर देती हैं जैसा कि हम लग उने कर लिए समझा था कि अगर एक सर्फिस नहीं तो इसकी इलेक्ट्रिक प्लक्स जो हमेशा वन डिवारी वैब साइन ओड एंट्व वह चार्ज है जो इसके अंदर अब इसके अंदर क्लोज है अब इसके इलेक् अपना कोई नो कोई फ्लक्स होगा, let's say कि मैं यह कहती हूँ, मेरे पास यहां पर मुझे इलेक्रिक फ्लक्स चाहिए, इस चार्ज क्यू वन के लिए, तो इस चार्ज क्यू वन के लिए जो इलेक्रिक फ्लक्स आएगा, वन पर एपसाइड नौट इंटू क्यू वन आजेगा Similarly, मैं यह कहूँ कि जो चार्ज क्यू टू है, इसकी विजए से मुझे इलेक्रिक फ्लक्स वनूँ करना है, इस तो वो वन डिवाइड पर एपसाइड नौट इंटू क्यू तू आ जाएगा इसी तरह अगर मुझे इस चार्ज क्यू 3 के लिए इलेक्रिक फ्लक्स फाइंड आट करना है, तो उसे वन बाइपसाइड नौट इंटू क्यू 3 लिख सकती हूँ और इसी तरह के से यह काम करते करते हैं, मैं एक चार्ज N तक पहुंड जाती हूँ यहाँ पर मुझे लिख सकती हूँ, तो इस तरह के से करते हूँ ने डिफर्ट चार्ज के लेक्रिक फ्लक्स फाइंड आट करना कूँ अब क्योंकि मुझे इस irregular body का इलेक्ट्रेक्टरिक्टरग्स चाहिए नहीं तो उसे मैं इस तरही किसे हूं कि मैं करेगरेगी है। इस तरी किसे कि हम उत्व ही जो है टोठल ऑक्स ही वह छो है इलेक्ट्रिकрок्स चार्ज 1 का प्लास चार्ज 2 का प्लास चार्ज 3 का टाल जो इलेक्तिक फ्लक्स है र कि वह साथ ऑनकम Mineånिहें नोडली कि एनकम इलॉट्र्स खला जब होगे इस पूरी पूरी इर्रेगूलर बोडे का फ्लक्स बता देता हैं अगर मैं इसी इस्थरा बिल्गूल कि अब जो में पस टोटल फ्लक्स आजेगा यहां पर टोटल फ्लक्स है वो 1 divided by epsilon into q1 plus 1 divided by epsilon into q2 plus 1 divided by epsilon into q3 plus on और qn तक 1 by epsilon into qn यानि कि यह हमारे पस n वाले शार्ट का जो है अब चुक्के हमारे की पर्मेटिविटी ऑफ स्पेस है यह तो हमारा मीडियम सेम ही रहता है इसलिए हमें से कॉमन ले लूँ और अंदर की सब चार्जिस को q1 q2 plus q3 zone qn तक add up कर लूँ और add up करने के बाद कहूं कि यह capital charge q है जो के उस irregular body के अंदर मजूद है तो अब मेरा जो total electric flux हो जाएगा उस irregular body का वो होगा 1 by epsilon into q तो यह वाला काम जो है यह हमारे कल वाले काम से मैच से लेकिन दोनों में परक यह आता है कि यह गॉस्स रोजर है यह electric flux की application में होता है गॉस्स रोजर है यह कहता है कि अगर कोई irregular body हो और उस irregular body के अंदर काफी जादा charges हो तो उस irregular body का जो जो electric flux है वो हमेशा 1 divided by epsilon into charge जो उसके अंदर closed है उसके product के equal आ जाता है तो यह हमारा गॉस्स होता है आगे से मजीद गॉस्स कोई की भी application है जसे कि यह एक इमिज देख सकते हैं आप यह एक irregular body है इसके अंदर काफी ज्यादा charges है तो हर charges की विड़ा से electric field और electric flux different होता है तो इस तरीके से surface होती है इसे हम लोग Gaussian surface बोलते हैं और इस surface का electric flux निकलता है वो gausses लोके थो निकलता है चूंकि इस surface के नमजूद हर charge की विड़ा से produce होने वाले electric flux को हम लोग add up करके इस पूरी की पूरी surface का जो है वो total flux बताते हैं total electric flux इस पूरी की पूरी surface का हमेशा one by epsilon into charge जो उसके अंदर closed है सारे के सारे charges का जो addition charge capital Q charge है उसके product के equivalent है इसकी कुछ applications है जिनमेंसे first application हम यह बरी करते हैं लगसे के मैं यह कहते हूं कि जो first application है उसमें हम लोग करते हैं कि हम determination करते हैं determination of e e कुछ find out करते हैं inside a inside holo charged sphere यह charged surface के ले charge आप charge to surface भी कह सकते हैं और charge sphere भी कह सकते हैं let's say कि मुझे e को determine करना है अगर तो मैं सफियर की बात कहूं let's say मैं holo का मतलत यह है कि अगर आपके पास कोई एक sphere है इस तरीके से और इसके उपर charge मजूद है let's say कि मैं कहते हूं कि इसके अपर मेर पास चार्च है वो positive charge है इसके बाहर वाली साइट पर यह इसके surface के बाहर मजूद है लेकिन अंदर से यह hollow है अंदर इसके पास कोई भी charge नहीं है तो इस situation में अगर मुझे E determine करना हो तो इस situation में E किस तरीके से determine कर सकती हूं यह तो हमारे पर सिक सपेर आ जाता है ना सपेर का case इसके इलावा खुल भी surface हो जैसा कि कोई इस तरहां आपके close और irregular surface आजे जिसके बाहर पर plus positive charges हो लेकिन अंदर कुछ भी ना अंदर से यह hollow हो तो इस situation में इन दोनों cases में जो E है अगर हमें वो determine करना हो तो उसे हम किस तरीके से मानूम कर सकते हैं इस situation में इस तरह से मानूम की जा सकती है कि हमें मुलूम है कि हमारा electric flux होगा इस situation में electric flux हमेशा बराबर होता है one by upside note into charge q अब दिखा जाए तो हम इस hollow sphere के अंदर E find out करना चारहें ना यहां पर हमें E find out करना है अंदर तो अब हमारे पस कोई charge है नहीं तो इसका मतलब तुम्हें यह ले सकती हूँ ना कि अंदर अब हमारे पस कोई charge नहीं है तो इसका मतलब है अंदर जो charge है वो zero हो जाता है अब जब हमारा flux zero हो गया है तो इक किस तरह से determine करें E को determine करने के लिए आपको मालू है कि आपका standard formula है जिसे कि electric flux आपने find out की थी तो आपने कहा था कि electric flux हमेशा E A के बराबर होता है यानि कि यह हमारा standard formula था यानि E A cost data और cost data अमोमन cases में cost zero होता है जिसकी वज़से हम लग बेसिकली जो electric flux है उसे E A के एकवर लिख सकते हैं अब एक equation हमारे पस लेट से कि यह B है और अभी जो हम लोग ने electric flux find out किया जो कि zero हो गया है इसे हम गया देते हैं यह A है यह भी एक electric flux के surface का यह भी एक electric flux की सर्फिस का लेकिन यहां पर यह जो electric flux zero हुआ है यह उस surface का zero हुआ है जिसके surface के ऊपर charges में जूदे है लेकि अंदर सेखुझ लोग था अंदर उसके पास कोई भी charge नहीं था जिसकी वज़से उसके अंदर electric flux zero हो गया अगर आप मैं यह कहूं कि इन दोनों एक्वियन की लेक्ट हैंड साइट इक्वल हैं तो इनकी राइट हैंड साइट को भी तो मैं इक्वल ले सकती हूं ना इस तरीके से तो अगर मैं E find out करना जाहूं तो मैं 0 divided by vector radial लेकर इसे कह सकती हूं कि हमारी जो E है वो 0 हो जाता है इसका मतलब है कि अगर हमारे पर कोई भी closed surface हो जिसके उपर charge मजूद हो लेकि अंदर से वो खोलो हो अंदर कोई भी charge मजूदा हो तो उस surface के अंदर अगर हमें अंदर electric field find out करने हो यह find out करने हो तो उसके अ फ्लक्ट 0 है और electric plug 0 होने के उदर से हमारी E जो है वो 0 हो जाती है तो यह जो है हमारे गोस्ट वो की पहली application थी कि हम E को किस तरह से determine कर सकते हैं किसी भी hollow sphere या hollow surface के अंदर जिसके बाहर तो charge हो लेकिन अंदर से वो hollow हो गोस्ट वो के दूसरी application यह है कि अगर हमें E determine करना हो याणि यह यह एक ऐसे charge field हो जिसकी length है यह length infinity हो तो उसके बारे में यह electric field हम किस तरह से determine कर सकते हैं हम इस तरह कर सकते हैं कि लट सी कि हमारे पास एक surface है इस surface को हम लोग ने positive charge कर ले जाने कि पूरी के पूरी positive charge है अब इस surface के अउपर हम लोग यह imagine कर जाते हैं, कि इस surface के अंदर हम लोग ने एक cylinder type का, जो एक cylinder है इस तरह से इस तरह से सिलंडर बोडी है जिसे हम लोग उने एऽ पार कें इसे इंदर कीक्षा फ़ीडक्षे करे हैं तब एक अर्असवार के जबलबेपस साल मेइन से इस पीड़ा कीज़एगी और इस साइड घुठा जैते हैं चींकि इस सर्फिस के ऊपर चार्ट है और चार्ट की विड़ा से इस overlapping इन अर्डेट इन तरफ हो गार इस सर्फिस का इन तरफ उर्फिस जो हमारे पस इन फार खाल क समझ है होना हमारे इसमें पास favu रही है और वेक्टर अरिया हमेशे सामने के जाने हैं यह दो हूं है इनका जो आपस में अंगल है वो जीर हो है क्योंकि यह दोना आपस में पैरलेल हैं दोसी जह नहीं है कि मैं एक भी है इस पूरी कि पूरी इस पीडियर कर लेती ह typically रही है ज़से के मैं और पॉइंट पी को यहां पर लिकलिती है अग आध इस पॉइंट प्र इस साइट पर इसके ओपर पर है इसका पर सॉफेर होता है चुमकर hoping is a लॉदे इसके और समने के तरफ यह सामने के तरफ इसका और सामने की तरफ इसमे deeper स्वावित जडे ऐसा में रॉने ज़कर ऑड डालिय ये और Capal रहुड़ से उत creo processor अज़ जा सामने की तरफ हैं हमारे खुआ इस शीट है और यह हमारे इलक्टरिक फिट लाइन तो इसका एंगल तो यह ही हो गया और यह यहां कोई भी पॉंक बने इस पी के ओपर जो ग्तिर दे लिया है वह इस ड्रेक्षिन में जब कि छो बोड़े में लिया है इस का मतलब है यहां पर जो प्रिक्षिन हो तो जब भी हमारे पास एक large sheet हो जो कि चार्च हो और infinity पास की length के लिंध और इसके लिंध रगा लेते हैं कोई भी एक cylinder वगभर कुछ भी रख लें तो उस surface का कोई भी और आप स्वेस पहले कह सकते हैं जैसे इसमीं 3 व्रास फ्लेक्स करेंगे इसमें 1 जगा जी節 ढी कि ईवन ここ यह कि ब्लिट्र कम ठाब अइसे करें गिए ब Corporal में इसमीं गया है become 2 फ्लेक्स करें अबर झाल कि डिर भ remote Montgail का इसे ब्लिट्र करेंज रहे हैं यह सेपर का रोगतर का है उसकी डिर्डाइशन यह को पूरी सर्फिस से और इलेक्टिर फूयूर लाइन को समय में eg ऑर इस में से पास करें और समय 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 को आग से ऐेर्सन घुशिंग經 और A2 कह देती हूं इसे E1 और A1 कह देती हूं लेकिन इस सफेरिकल सर्फेस इस कलंडर नुमा जिसम के उपर अगर मैं कोई भी पॉइंट भी कंसिडर कर लूँ तो इस पूरी के पूरी सर्फेस में कहीं भी चली ले लूँ यहां पॉइंट पी ले लूँ क्यों ले लूँ और यह जग्टिर इरिया इसका इस सिचुशन में अफ़र डिरक्शन में होगा A3 तो यहां पर अब जो एंगल है वो 90 बन जाता है तो इस तरीके से इस पूरी के पूरी सर्फेस पे तीन फ्लक्स आते हैं पहला फ्लक्स जो है वो E A कॉस ठीटा वाल नाजर का दूसा फ्लक अब देखा चैए तो पूस ठीटा वन जो है यहां पर यह एंगल जीरो है तो जीरो होने के विले से यहां पर हमारे पर E T आजाता है यहां पर हमारे पर E 2 यहां पर भी हमारा पर एंगल है वह 0 है चुक्क दोनों parallel है लेकि जो तीसरे situation है E3 और A3 इसमें cos theta जो है 90 आजाता है यानि cos 90 तो cos 90 जो है वह 0 है और 0 होने के उसे हमारा तीसरा flux जो है वह 0 हो जाता है तो overall जो हमारा total flux आता है वह आता है E2 A2 plus E1 A1 पूरी की पूरी surface में जो electric field line है वह भी similar पास करने से में से में quantity में उनकी जो intensity है वह भी similar है और vector area भी same है तो इसे में E1 लिख सकती हूँ E A plus E A किस तरह से करने से यहां पर में पस 2E A आ जाता है यह total flux आ जाता है मेरे पास उस surface का उस sheet का जो कि चार्श है और जिसके length जो है infinity है अब अगर मैं E A mark कर लूँ और इसका comparison करूँ standard electric flux से जो होता है E A के इक्वर इस equation B mark कर लेता हूँ B mark कर लेती हूँ तो यहां पर जो है यह भी flux same है यह भी flux same है जोना equation की जो left hand side similar है तो right hand side पे तो similar होनी चाहिए ना equal होनी चाहिए E A equals to 2E A Okay sorry हमें यहां पर के B को यह इस तरह से नहीं लिखनी चाहिए चुके अब तो हम लोग जो है इसका comparison यह गॉस्स लोग के application है तो अब तो गॉस्स लोग के जो electric flux हमारे पक निकला है हमें वह यहां पर लगाना चाहिए तो हमें गॉस्स लोग का जो standard formula है गॉस्स लोग का जो जो लो है वन पाइ अप्लाइन और इंटु चार्ज क्यूँ वो इस्तामार करना चाहिए क्यूं इस पूरी के पूरी सर्फिस पे मजूद है वो चार्ज क्यूं इसके surface charge density और vector area के equal है यानि कि मैं इसे इस तरह से लिख सकती है कि हमारा जो surface charge density होती है किसी भी surface की वो surface पे मजूद total charges divided by vector area of that surface होती है यानि कि इनकी devian जो है वो surface charge density equal आ जाती है और जो q है वो sigma a के equal आ जाता है इसका मतलब है कि मैं इस q को यहां पर put कर सकती है अगर मैं इस q को यहां पर put करनूं तो मैं बस one by epsilon और sigma a आ जाता है अब यह equation जो है यह equation b बन जाएगी अपनी इस के साथ comparison कर सकती है पहले भी मैं comparison कर सकती थी लेकि इस situation में मैंने surface charge density का concept इसका है जो कि यह है कि अगर आपके पस कोई बीग surface हो और जिससे कि यह surface थी और इसकी infinity length है और इसको पर इतनी ज़दा charges है इतनी ज़दा charges और हर charges का तो मैंने electric flux निकालना नहीं के बजाए मैं क्यों नहीं कह दूं कि ओपराल इस surface की जो surface charge density है वह यह है कि वह इस पूरी surface में मुझूद charges divided में उनके vector area से गर divide कर दिया जाए तो surface charge density आजएगी और अगर q की जगह में तो इसकी surface charge density into vector area का product add कर दो तो मेरे पास equation यह बन जाती है अगर ने इस दोनों का comparison कर यानिके 1 by upside not sigma a into 2e a आया है इस situation से a a से cancel out हो जाता है और हमारे पर जो e है इस तरह से आता है कि sigma divided by 2 upside not तो इस तरह से जो e की determination ने किसी भी charged sheet के लिए वो इस तरह से हम find out कर सकते हैं कि वो हमेशा sigma divided by 2 upside not से मालूम की जाए सकती है तो इस गौस असलों की दोग अप्लिकेशन थी इसकी बाकी की application हम अपनी अगली वीडियो में discuss करेंगे